हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, prayagraj kumbh mela में गंगा स्नान से क्या होगा फायदा? prayagraj में गंगा के किनारे कुंभ के दिनों में स्नान करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। prayagraj में कुंभ स्नान 15 जनवरी से 4 मार्च तक चलेगा। इसमें 15, 21 और 31 जनवरी, 4, 10, 16 और 19 फरवरी एवं 4 मार्च को मुख्य स्नान होंगे। लेकिन देखा जाए तो 15 फरवरी से 4 मार्च तक कभी भी स्नान करें, सभी स्नान महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि इस वक्त गंगा में सबसे ज़्यादा पुण्यदायी और पवित्र होती हैं। कुंभ में गंगा स्नान पूजन का महत्व हिंदुओं के सभी तीर्थ नदियों में पर बसे हैं। गंगा नदी हिंदुओं के लिए देवी और माता समान है, इसलिए हिंदुओं के लिए गंगा स्नान का बहुत महत्व है। गंगा जीवन और मृत्यु दोनों से जुड़ी हुई, इन इसके बिना हिंदू संस्कार अधूरे हैं। गंगा जल अमृत समान है। अनेक पर्वों और उत्सवों का गंगा में से सीधा संबंध है। कुंभ में मकर संक्रांति, मौनी अमावस्या, बसंत पंचमी अमावस्या, महाशिवरात्रि और गंगा दशहरा के समय गंगा में स्नान, पूजन, दान एवं दर्शन करना महत्वपूर्ण माना गया है। गंगा जी के अनेक भक्ति ग्रंथ लिखे गए हैं, जिनमें श्री गंगा सहस्र नाम स्तोत्रम एवं गंगा आरती बहुत लोकप्रिय है। गंगा पूजन एवं स्नान से रिद्धि सिद्धि यश सम्मान की प्राप्ति होती है तथा समस्त पापों का क्षय होता है। मान्यता है कि गंगा पूजन से मांगलिक दोष से ग्रसित जातकों को विशेष लाभ होता है। गंगा स्नान करने से अशुभ ग्रहों का प्रभाव समाप्त होता है। अमावस्या दिन गंगा स्नान और पितरों के निमित्त तर्पण व पिंडदान करने से सद्गति प्राप्त होती है और सही शास्त्रीय विधान भी है। हिंदू धर्म में ऐसी मान्यता है कि कुंभ स्थल के पवित्र जल में स्नान से मनुष्य के सारे पाप कष्ट धुल जाते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। गंगा जी में स्नान करने से सात्विकता और पुण्य लाभ प्राप्त होता है।